आज हम आपको बताएंगे उन साथ चीजों के बारे में जो आपको सोते समय अपने पास आपने सिरहाने के पास हर्विस नहीं रखनी चाहिए ध्यान से सुने क्या है वे साथ चीज़े अपना वालेट अपना पर्स कभी भी अपने सिरहाने पर रख करना सुए अगर आप ट्रेन में सफर कर रहे हैं तो बात दूसरी है या कोई और एमर्जेंसी है आप कहीं ऐसी अपना पर्स के अपने साथ ही लेकर सोना है तो उसे आप अपने सिरहाने पर रख सकते हैं वो दूसरी बात है अदर वाइस लक्षमी को आप अपने सिरहाने रख करके इस तरह अपने बिस्तर के पास रख करके सोएंगे तो सही नहीं है क्यूंकि आप इस तरह चिंताओं से घिरे रहेंगे किसी भी तरह का इलेक्ट्रिक गैजट फिर भले वे मुबाइल हो या लैपटॉप इन्हें भी आप अपने सिरहाने रखकर नसों क्योंकि ऐसा करने से आपको बेवजह मानसिक तनाव रहेगा अपने तकिये के नीचे कोई बुक कोई मैगजीन या अखबार भी न रखें कई बार मैगजीन अखबार में बनी हुई तस्वीरें यंत्रों का काम करती हैं और तकिये के नीचे रखें यंत्र हानिकारक हो सकते हैं इसलिए ऐसा कतई न करें रात को सोते समय जूते चपल आपके बैड के पास आपके सिरहाने के पास नहीं होने चाहिए क्योंकि ऐसा करने से आपकी सेहत के साथ साथ आपके धन पर भी बुरा प्रभाव पड़ता है कोशिश करें कि आपका सिरहाना किसी भी समय बीम के नीचे ना हो क्योंकि बीम के नीचे सिरहाना यानि मुसीबतों को दावत घर में रात भर जूटे बरतनों का रहना अशुब माना गया है इसलिए खाना खाने के बाद अपने बरतनों को या तो साफ करके रखें या फिर कम से कम उनकी जूठा निकाल कर रखें। किसी भी परिस्ति में अपने बिस्तर के पास जूठे बरतन न रखें। जंगली, डरावने, जानवरों की तस्वीरें, ऐसी तस्वीरें जो उदासिया क्रोच से भरी हूँ, उन्हें भी अपने बिस्तर के पास न रखें। तो ये थी वे साथ चीजें जिनसे आपको सोते समय दूरी बनाये रखनी हैं। ये छोटी-छोटी साफधानियां बरतते हुए स्वस्त रहें, खुश रहें और हमसे जुड़े रहें। कुछ नई टिप्स लेकर आपकी पंडितायन चवी शर्मा कल फिर उपस्तित होगी, तब तक आज क्या आनंद की जाए।